आज हम बात करते हैं चैप्टर नंबर नाइन, ठीक है। इस चैप्टर का नाम है त्रिकोणमिति के अनुप्रयोग, यानी कि त्रिकोणमिति का प्रयोग कहाँ कहाँ किया जाता है उसके बारे में इसमें हम जानेंगे। त्रिकोणमिति का प्रयोग हमारा ज़्यादातर डिफेंस लाइन में किया जाता है या फिर बहुत ऊंचे ऊंचे खंभे या फिर लंबी दूरी नापने के लिए किया जाता है, ठीक है। तो हम इसी के बारे में यहाँ पे इस चैप्टर में हम जानेंगे और इस पे सवाल करेंगे, ठीक है। पहला Question हमारा इसमें कि सर्कस का एक कलाकार एक 20 मीटर लंबी डोर पर चढ़ रहा है, ठीक है, जो अच्छी तरह से तनी हुई है और भूमि के सीधे लंबे खंभे के शिखर से बंधा हुआ है। यदि भूमि का स्तर के साथ डोर द्वारा बनाया गया कोण 30 डिग्री का हो तो खंभे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए, ठीक है। ये हमारा बनाया हुआ है इस तरीके का डायग्राम, ठीक है। अब देखते हैं Question, हमें इसने निकालने के लिए क्या बोला है, खंभे की ऊंचाई। मान लीजिए ये खंभा है, इसकी ऊंचाई ज्ञात करना है, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे, देखिए ये ए सी लिखते हैं, सॉरी हमें इसकी ऊंचाई नहीं तो इसको हम लिखेंगे ए बी अपॉन में ए सी। हम पहले भी फॉर्मूला पढ़ चुके हैं कि लंब, क्योंकि थीटा यहाँ पे है हमारा, तो थीटा के साथ वाला क्या होता है आधार, और थीटा के सामने वाला क्या होता है लंब। तो हम पहले पढ़ चुके हैं कि लंब, सॉरी लंब बट्टे कर्ण क्या होता है साइन थीटा, ठीक है। ये हमारा लंब हो गया यानी परपेंडिकुलर, और ये हाइपोटेनियस, परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनियस साइन थीटा होता है। ए बी कितना दिया गया है, ए बी तो हमें पता नहीं है, ए सी कितना है 20 metre equals to sine theta कितना है, साइन थीटा जो दिया गया वो 30 डिग्री का दिया गया है, ठीक। अब देखिए ए बी अपॉन बीस साइन थर्टी का value one by two, cross multiply कर देंगे इसको इसके साथ, ये ए बी हो गया और ये आ गया बीस, ए बी बराबर बीस बट्टे दो, ये कट गया दस, तो ए बी बराबर दस मीटर, ये हमारा आंसर आ गया, दस मीटर का खंभा है, ठीक है। देखिए अगला Question है हमारा इसमें, आंधी आने से एक पेड़ टूट जाता है और टूटा हुआ भाग इस तरह मुड़ जाता है कि पेड़ के शिखर जमीन को छूने लगता है। इसके साथ तीस डिग्री का एंगल बनाता है, जैसे ये बना रहा है। पेड़ के पाद बिंदु की दूरी जहां पेड़ का शिखर ज़मीन से छूता है आठ मीटर है। इन दोनों की दूरी जो है वो कितना है, आठ मीटर है, ठीक है। पेड़ की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो पूरे पेड़ की ऊंचाई, मान लीजिए इतना बड़ा पेड़ था, ये टूट के गिर गया आंधी से, तो इस पेड़ की ऊंचाई, पहला हमने क्वेश्चन किया, ये भी ऊंचाई का था और ये भी ऊंचाई का ही है। तो अब देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि एसी का वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। एसी, एसी कैसे निकालेंगे, बीसी हमें दिया गया, यहाँ लिखेंगे बीसी अपॉन में एसी, थीटा कहाँ पे है, तो यहाँ पे है, तो ये क्या हो जाएगा, आधार हो जाएगा, आधार ये क्या हो जाएगा हमारा कर्ण, तो आधार बट्टे कर्ण क्या होता है, कॉस थीटा, ठीक है, आधार बट्टे कर्ण यानी कि बेस अपॉन में हाइपोटेनियस क्या होता है, कॉस थीटा। कॉस थीटा कितना है, कॉस थर्टी डिग्री, बीसी कितना है आठ, और ये कितना दिया गया है, एसी का वैल्यू, एसी नहीं दिया गया, आठ बट्टे AC root sorry cos thirty कितना होता है, कॉस थर्टी होता है root three upon two, root three upon two cross multiply, तो ये आ जाएगा root three A C equals to sixteen, ठीक है। अब ए सी बराबर क्या आ जाएगा, ए सी बराबर सिक्सटीन अपॉन रूट थ्री। अब क्या करेंगे, यहाँ से इसका रेशनलाइज करेंगे ताकि ए सी का वैल्यू आ जाए। ए सी बराबर sixteen root three into root three upon root three, ठीक है, आ जाएगा sixteen root three upon three, ये आ गया हमारा ए सी, ठीक है। सो ठीक है, ठीक है, हमारा ए सी कितना आ गया, sixteen root three upon three. अब हम क्या निकालेंगे, ए बी का वैल्यू निकालेंगे। तो ए बी कैसे निकालेंगे, A B upon B C, A B upon B C क्या होगा, टेन थीटा, क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस क्या होता है, टेन थीटा। तो परपेंडिकुलर कितना है, ए बी हमें पता नहीं है, बी सी हमें पता है एट है, और टेन, टेन थर्टी डिग्री, ठीक है, tan thirty, A B tan thirty का वैल्यू क्या होता है, one upon root three, cross multiply root three A B equals to eight, और ए बी इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, ये रूट थ्री इधर आ जाएगा, इसको भी हम क्या कर देते हैं, रेशनलाइज कर देते हैं। तो ये हमारा क्या बन जाएगा, eight root three upon root three. अब क्या करेंगे, हमें पूरे पेड़ की ऊंचाई ज्ञात करना है, तो ये पेड़ टूट के इधर गिरा है, तो हम इन दोनों इसको और इसको प्लस कर लेते हैं। तो टोटल लिखेंगे ए बी प्लस दूसरा क्या है हमारा A C, A C equals to A B की value eight root three upon three, sorry ये थ्री ही है, three plus sixteen root three upon three, इन दोनों को प्लस करेंगे एलसीएम थ्री आएगा, ट्वेंटी फोर रूट थ्री, ये से ये कट गया, एट रूट थ्री मीटर, ये हमारा आंसर आ गया। ठीक है, अब देखिए अब है Question नंबर तीसरा, ये कुछ ज़्यादा बड़ा है इसलिए मैंने लिखा नहीं। एक ठेकेदार बच्चों को खेलने के लिए एक पार्क में दो फिसलन पट्टी लगाना चाहती है। पाँच वर्ष के कम उम्र के बच्चों के लिए वह ऐसी फिसलन पट्टी लगाना चाहती है जिसका शिखर 1.5 की ऊंचाई पर हो और भूमि के साथ तीस मीटर का तीस डिग्री का कोण पर झुका हो, जबकि इससे अधिक उम्र के बच्चों के लिए वह तीन मीटर ऊंचाई पर एक अधिक ढाल की फिसलन पट्टी लगाना चाहती है जो भूमि के साथ साठ डिग्री का कोण बनाती है। ठीक है, प्रत्येक स्थिति में फिसलन पट्टी की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो हमें क्या निकालना है, फिसलन पट्टी की लंबाई। ठीक है, अब देखते हैं क्वेश्चन। पहला क्या बोला इसने, पहला हम डायग्राम बनाते, पहला बोला इसने one point five and thirty degree A B C, और दूसरा कितना बोला है, दूसरा इससे थोड़ा सा बड़ा है, दूसरा ये आ गया आपका ए बी सी, ये आ गया हमारा सिक्सटी डिग्री। ठीक है, और फिसलन पट्टी वन पॉइंट फाइव, ये थ्री मीटर। ठीक, हमें क्या निकालना है, फिसलन पट्टी, ये फिसलन पट्टी है जो बच्चों का खेलने वाला होता है वो, ठीक है, जिस पे से बच्चे फिसल फिसल के खेलते हैं उसको बोलते हैं। ठीक है, तो इसकी लंबाई निकालना है। देखिए कैसे निकालेंगे, हम लिखते हैं ए बी अपॉन में इसके लिए, ठीक है, पहले फिसलन पट्टी के लिए ए बी अपॉन में ए सी, ए बी थीटा के सामने वाला क्या होता है, परपेंडिकुलर, थीटा के साथ वाला आधा बेस, तो ये हमारा परपेंडिकुलर दिया है, यानी कि बे परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनिस का फॉर्मूला होता है साइन थीटा। कितना दिया गया है, वन पॉइंट फाइव ए सी हमें पता नहीं है, ठीक है, ए सी पता करना है, साइन थर्टी ठीक है। साइन थर्टी बराबर कितना होता है, थर्टी बराबर होता है वन अपॉन टू, ठीक है। ये आ गया one upon two, cross multiply, cross multiply करेंगे तो ए सी का वैल्यू क्या आ जाएगा, ए सी बराबर आ जाएगा हमारा वन पॉइंट फाइव को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए सी बराबर क्या आ गया, थ्री, ठीक है, थ्री मीटर में है यहाँ पे तो मीटर आ जाएगा, थ्री मीटर। ये हमारा पहले फिसलन पट्टी का निकल गया। अब दूसरे फिसलन पट्टी का निकालते हैं तो सेम वैसे ही लिखेंगे A B upon A C, इसका नाम चेंज कर लेते हैं, पी क्यू आर लिख लेते हैं, पी क्यू, ठीक है। तो लिखते हैं पी क्यू, ये पी क्यू अपॉन में पी आर, ठीक है। यहाँ पे भी ये क्या हो जाएगा हमारा परपेंडिकुलर, क्योंकि थीटा के सामने है, थीटा के साथ वाला बेस और ये हाइपोटेनियस, ठीक है, ये परपेंडिकुलर, ये हाइपोटेनियस और ये बेस, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा साइन थीटा, ठीक है। पी क्यू कितना आ गया हमारा थ्री और पी आर हमें पता नहीं है, साइन, साइन आ गया हमारा sixty degree, three upon P R ये आ जाता है three root three upon two. अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा सिक्स क्रॉस मल्टीप्लाई और three root three P R, ठीक, और ये रूट थ्री इधर आएगा पी आर। अब इसका रेशनलाइज कर देंगे, root three root three into root three ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे पी आर, तो ये आ जाएगा six root three upon three P R, ये कट गया तो टू आ गया। पी आर की वैल्यू पी आर बराबर ये आ जाएगा टू रूट थ्री, ठीक है। ये हमारा पी आर इस फिसलन पट्टी की लंबाई आ गया, ठीक है। ये पहला फिसलन पट्टी हो गया इधर, ये दूसरा हो गया, ठीक है। इस तरीके से अलग अलग हो गया, ये इसका, ये इसका। अगला क्वेश्चन है, भूमि के एक बिंदु से जो मीनार के पाद बिंदु से 30 मीटर की दूरी पर है, मीनार के शिखर का उन्नयन कोण 30 डिग्री है, मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए, ठीक है। देखिए कैसे है, ये मीनार हो गया, ये 30 मीटर की लंबाई है और यहाँ से देखने पे ये 30 डिग्री का एंगल बना रहा है, यहाँ से देखने पे यहाँ 30 डिग्री का एंगल बन रहा है, ठीक। ए बी सी ये 90 डिग्री। उन्नयन कोण हमेशा नीचे से ऊपर बनता है और अब अवनमन कोण ऊपर से नीचे बनता है, ठीक। अब हम इसको करते हैं, हमें निकालना क्या है, मीनार की ऊंचाई, ये निकालना है, ठीक। तो हम लिखेंगे A B upon B C. A B upon B C क्या होता है, परपेंडिकुलर थीटा के सामने है, ये परपेंडिकुलर थीटा के साथ वाला बेस, तो ये परपेंडिकुलर हमारा कितना ए बी क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन में base tan theta. A B हमें पता नहीं है, बी सी हमें पता है टेन थर्टी डिग्री, और टेन थर्टी का मान क्या होता है, टेन थर्टी का मान होता है one upon root three, cross multiply root three A B equals to thirty, ठीक है। अब ये आ जाएगा ए बी रूट थ्री इधर आएगा अपॉन में, और इसका हम क्या कर देते हैं, रेशनलाइज कर देते हैं, रूट थ्री सुपर मल्टीप्लाई और रूट थ्री से नीचे मल्टीप्लाई, तो यह जगह थर्टी रूट थ्री अपॉन में three, root three root three multiply होगा थ्री बन जाएगा, कट गया दस। तो मीनार की ऊंचाई कितना आ गया हमारे पास, टेन रूट थ्री मीटर, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, भूमि से साठ मीटर की ऊंचाई पर एक पतंग उड़ रही है, पतंग में लगी डोर अस्थायी रूप से भूमि के एक बिंदु से बांध दिया गया है। भूमि के साथ डोरी का झुकाव साठ डिग्री का है। यह मानकर कि डोरी की कोई डोरी में कोई ढील नहीं है, डोरी की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो ये डोरी की ये लंबाई ज्ञात करना है, ठीक है, कि पतंग कितना दूरी पे उड़ रहा है, ठीक। हम मान लेते हैं ये ए है, ये बी है, ये सी है, हमें निकालना क्या है, ए सी। तो ठीक फॉर्मूला लगाते हैं, अब हम लगाते हैं A B upon A B upon A C. A B upon A C क्या होता है, साइन थीटा, ठीक। ए बी कितना है, ए बी हमारा सिक्सटी अपॉन में ए सी हमें पता नहीं है, और थीटा कितना है, साइन सिक्सटी दिया गया है थीटा। अब हम यहाँ क्या लिखेंगे, ए सी साइन सिक्सटी बराबर रूट थ्री अपॉन टू। अब क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई, इसको इससे और इसको इससे, तो क्या आ जाएगा, root three A C equals to एक सौ बीस, ए सी बराबर एक सौ बीस अपॉन रूट थ्री। अब इसका हम क्या कर देंगे, रेशनलाइज। जब भी रूट नीचे में आए उसको हम क्या करेंगे कि ऊपर और नीचे उसी संख्या उसी रूट से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है।
तो ये आ जाएगा एक सौ बीस रूट थ्री अपॉन थ्री, ये कट गया, ये आ गया चालीस। ए सी बराबर चालीस रूट थ्री, ये आ गया हमारा आंसर। फॉर्मूला याद करने का एक ट्रिक है यहाँ पे, पंडित बद्री प्रसाद हर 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 बोले सोना चांदी तोले। देखिए P upon H, B upon H, P upon B. P upon H क्या होता है? Sine theta, B upon H cos theta और P upon B tan theta. S से साइन, साइन, सी से कॉस और टी से टेन। इस तरीके से हम फॉर्मूले को याद रख सकते हैं। ठीक है, ये हमारा एक ट्रिक है।